तो आज की हमारी रेसिपी है गाजर की kaanji. तो ये बनाई है हमने काले गाजर की kaanji, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है। Summer drink है और ये बहुत ही रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है, देसी एकदम। और किस तरह से बनानी है ये kaanji, आज ये इस वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को गौर से देखिएगा, अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। चलते हैं कैसे बनाना है, देख लेते हैं इसकी एक बार रेसिपी। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने काली गाजर ली है और ये देख रहे हैं ना, और वेट में ये है 250 ग्राम और ये एक गाजर से ही काफ़ी सारी हमारी kaanji बनके तैयार हो जाएगी। इसको छील लेंगे इस तरह से और ऊपर नीचे से अच्छे से इसको काट लेंगे। और ये देखिए इसका कलर बहुत ही सुंदर होता है काली गाजर का। अधिकतर इसको सैलेड के लिए और इसका अचार भी डलता है और kaanji भी डलती है, इसका हलवा भी बनता है। बस इन चीज़ों के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं काली गाजर को। तो इस तरह से ये देखिए इसके हम एक पतले पतले स्लाइस काट लेंगे। ये देखिएगा एक ही गाजर से हमारा काफ़ी सारा ड्रिंक तैयार हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी बनता है। ट्रस्ट मी, आप इसको ज़रूर बनाइएगा, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। हमेशा समर में ये मैं बना के रखती हूँ और फ्रीज़ बनाकर इसको मैं फ्रीज़ में रख देती हूँ और ये आपका 2-3 महीने आराम से चलता है, ख़राब नहीं होता है। और इस तरह से मैं इसके पतले पतले स्लाइस काट रही हूँ। जैसे मैं बना रही हूँ ना, आप भी वैसे ही बनाओगे तो आपकी kaanji बहुत ही अच्छी बनेगी और कभी ख़राब भी नहीं होगी। और इस तरह से मैंने इस पतले पतले स्लाइस काट लिए हैं। अब क्या करना है, इस तरह से हमने ये स्लाइस काट के रख लिए हैं। इस तरह का एक जार ले लिया है, ये 2 लीटर का जार है और, और ये कांच का जार है। तो इसमें kaanji आपकी ख़राब नहीं होगी और बहुत ही अच्छी बनेगी और देखने में भी इसमें सुंदर लगती है। तो इसमें मैं डाल दूँगी 2 लीटर पानी और इसमें जो हमने गाजर काटी है वो इसमें डाल दूँगी। और इसमें खटास आए उसके लिए हम डालेंगे सरसों, पीसी हुई सरसों 2 चम्मच। 2 चम्मच इसमें डालेंगे काला नमक और 1.5 चम्मच के करीब सादा नमक डालेंगे और 1 चम्मच इसमें लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। लाल मिर्ची की जगह अगर आप लाल मिर्ची नहीं इसमें डालना चाहते हो तो इसमें आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाल दें और ये सारा इसमें मिक्स कर देंगे। और इसको मिक्स करने के बाद इसके ऊपर जो है ना लगाएँगे इस तरह का एक मलमल का कपड़ा आपके पास हैंकी हो कॉटन का तो वो भी लगा सकते हैं। इस तरह से लगा के इसको अच्छे से कवर कर देंगे और कवर करके इसको धूप में रखेंगे। तो इसको एक एक घंटे के लिए दो दिन धूप में रखिए और दो दिन बाद ही ये देखिए गाजर ने अपना कलर इसमें पानी में छोड़ दिया है, जो कि बहुत ही सुंदर सा इसमें कलर आ गया है। और ये kanji एकदम तैयार है हमारी पीने के लिए, बहुत ही टेस्टी है, ट्रस्ट मी। और ये जो है ना समर के लिए बहुत ही अच्छी रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है और बहुत ही अच्छी लगती है। और इसका कलर देखिए, बहुत ही प्यारा सा कलर जो कि आता है इसमें। और इस तरह से मैं इसको बना के फ्रीज़ में रखूँगी और फिर फ्रीज़ में रख के इसको ठंडा ठंडा जब भी आप ग्लास में डालें और उस टाइम बस इसमें थोड़ी सी बर्फ़ डाल के ठंडा ठंडा इसको पिएँ, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह से रिफ़्रेशिंग ड्रिंक बनाइए देसी और बहुत ही अच्छी लगने वाली है। और अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।